केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी CBSE की ओर से कक्षा दसवीं और बारहवीं के नतीजों का ऐलान कर दिया गया है। रिजल्ट जारी होने के बाद अच्छे नंबरों से पास होने वाले लाखों छात्रों में खुशी की लहर है तो कम नंबर पाने वाले हजारों छात्र शोक में भी डूबे हुए हैं। लेकिन इसी बीच रिजल्ट को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी और केंद्रीय शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan का बड़ा बयान सामने आया है। पीएम नरेंद्र मोदी और केंद्रीय शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan ने रिजल्ट में सफल रहे विद्यार्थियों को उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं दी, साथ ही कम नंबर को लेकर चिंतित विद्यार्थियों को भी अहम संदेश दिया है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan ने दसवीं और बारहवीं की कक्षा के छात्रों के लिए अपने संदेश में कहा कि एक परीक्षा किसी व्यक्ति की क्षमता को परिभाषित नहीं करती है और सफलता उन्हें मिलती है जो कभी हार नहीं मानते। प्रधान ने कहा कि यह सफलता का आनंद लेने और पूरे साल की कड़ी मेहनत के फल को संजोने का क्षण है। सुखद और उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan ने आगे एक और ट्वीट में कहा कि कई दोस्त उम्मीद पर खरे नहीं उतरे होंगे। मैं उनसे अपील करता हूं कि हिम्मत नहीं हारना है। एक परीक्षा किसी व्यक्ति की क्षमता को परिभाषित नहीं करती है। उन्होंने कहा कि कड़ी मेहनत करते रहें और अपने सपनों का पीछा करें। सफलता उन्हें मिलती है जो कभी हार नहीं मानते। वहीं अपने संदेश में केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने इस बात की भी सराहना की कि बोर्ड परीक्षाओं में लड़कियां लड़कों से आगे निकल रही हैं। उन्होंने कहा कि इन वर्ष में परिणामों की विशेषता है कि छात्रों का प्रदर्शन उल्लेखनीय रहा। यह जानकर खुशी हुई कि इस साल भी लड़कियों ने लड़कों को पिछाड़ दिया है। लड़कियों की शिक्षा के लिए सभी बाधाओं को दूर करने के लिए एक समाज के रूप में हमारे लिए और अधिक अहम है। इस साल कक्षा दसवीं में तिरानवे पॉइंट बारह प्रतिशत छात्रों ने परीक्षा उत्तीर्ण की है, जो पिछले वर्ष से एक दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत अंक कम है। इसी तरह कक्षा बारहवीं में सतासी पॉइंट तैंतीस प्रतिशत छात्रों ने परीक्षा उत्तीर्ण की है, जिसमें पाँच पॉइंट अड़तीस प्रतिशत की गिरावट आई है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैं उन सभी परीक्षा योद्धाओं को बधाई देता हूं जिन्होंने CBSE की परीक्षाएं सफलतापूर्वक उत्तीर्ण की हैं। मुझे इन युवाओं की कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प पर गर्व है। मैं युवाओं की सफलता में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के लिए उनके माता-पिता और शिक्षकों को भी बधाई देता हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैं उन होनहार युवाओं से कहना चाहता हूं जो महसूस करते हैं कि वे परीक्षा में बेहतर कर सकते थे। आपके पास आने वाले समय में और भी बहुत कुछ है। परीक्षाओं का एक चक्र आपको परिभाषित नहीं करता। अपनी प्रतिभा का उन क्षेत्रों में उपयोग करें जिनके बारे में आप उत्सुक या जिज्ञासु हैं। आप चमकते रहेंगे। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए इन खबर के साथ।